अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, हम सभी हर शुभ अवसर पर एक दूसरे को उपहार यानी कि गिफ्ट देते हैं। चाहे वो शादी हो, बर्थडे पार्टी हो, कोई फेस्टिवल हो या अन्य कोई अवसर। हर शख्स अपनी शुभकामनाओं और अच्छी भावना से ही गिफ्ट देता है। लेकिन फेंगशुई और वास्तु में पाँच ऐसी चीजों के बारे में बताया गया है जिन्हें गिफ्ट देने से लोगों के आपसी संबंधों पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। साथ ही उन्हें धन के नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। पानी से संबंधित चीजें या शोपीस। अक्सर लोग पानी बहने वाले शोपीस जैसे आइटम गिफ्ट कर देते हैं। वास्तु के अनुसार ऐसी चीजों को गिफ्ट के तौर पर देने से सामने वाले इंसान को पैसे की कमी या आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अपने प्रोफेशन से संबंधित चीजें। जी हाँ दोस्तों, किसी भी अवसर पर अपने प्रोफेशन से संबंधित चीजें बिल्कुल भी गिफ्ट नहीं करनी चाहिए। दुकान या अपने प्रोफेशन से जुड़ी चीजें गिफ्ट देने पर मनुष्य को कारोबार में नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। अगली वस्तु है भगवान की मूर्तियाँ या तस्वीर। दोस्तों, हिंदू धर्म में भगवान की मूर्ति और तस्वीर का बहुत ही महत्व होता है, क्योंकि हिंदू धर्म में मूर्ति पूजन का महत्व बताया गया है और लोग यही गलती कर बैठते हैं, शुभ मानकर इसे तोहफे में दे देते हैं। वास्तु के अनुसार भगवान की मूर्तियों और तस्वीरों को गिफ्ट नहीं करना चाहिए। इन्हें रखने और इनकी पूजा करने का एक विधान होता है, इसलिए इन्हें खुद के लिए ही खरीदना चाहिए। अगली वस्तु है नुकीली चीजें। वास्तु के अनुसार नुकीली चीजें जैसे पेन, नाइफ, चाकू, कैंची, तलवार आदि किसी को भी गिफ्ट करने से आपको बचना चाहिए। किसी को अगर आप ये आइटम्स गिफ्ट कर देते हैं तो देने और लेने वाले के बीच में मतभेद हो सकता है। दोस्तों, अगली वस्तु है रुमाल। किसी भी अवसर पर रुमाल गिफ्ट नहीं करना चाहिए। वास्तु के अनुसार रुमाल गिफ्ट करने से दोस्तों नेगेटिविटी जो है वो लोगों के बीच में फैलती है और रिश्तों पर बुरा असर पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये है वो कुछ चीजें जो आपको कभी भी किसी को गिफ्ट में नहीं देनी चाहिए, वरना आपके और उनके रिश्तों के बीच में खटास पैदा हो सकती है। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि आपका भाग्य आपका साथ नहीं देता है? अगर आप भी सौभाग्य की प्राप्ति चाहते हैं तो आप ये वीडियो जरूर आगे देखिए। दोस्तों, सौभाग्य से मेरा अभिप्राय है कि आपके जीवन में आपके सभी कार्य पूर्ण आसानी से होने लगे, आपको आपके जीवन में किसी संकट का सामना ना करना पड़े और संकट आए तो आप उसे आसानी से दूर कर सकें।
इसके अलावा आपका जीवन सुख, समृद्धि और शांति से भरा हो। एक खुशहाल जीवन व्यतीत करने की हर व्यक्ति की इच्छा होती है, लेकिन जीवन में सुख और दुख साथ साथ चलते हैं तो व्यक्ति अपने जीवन में सुख और सौभाग्य को बढ़ाने के लिए अनेक उपाय को अपनाता है। आज हम आपको उन्हीं कुछ उपाय के बारे में बताने वाले हैं जो आपके सौभाग्य में वृद्धि कर सकते हैं। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए आप बहेड़े के पत्ते को मूल भंडार तिजोरी, गल्ले, संदूक या फिर किसी पवित्र स्थल में रखने से आप धन की वृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही आपके कारोबार से संबंधित कार्यों में भी तेजी आती है और आपको समृद्धि की प्राप्ति होगी। आप रवि पुष्य योग में श्वेतार्क की पूजा करें, साथ ही उसका एक टुकड़ा अपने तावीज में भरकर बाजू पर धारण करने से भी आपको सौभाग्य की प्राप्ति होगी। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए आप ये उपाय भी अपना सकते हैं। आप शुद्ध कस्तूरी को चमकीले पीले कपड़े में लपेटकर पूर्ण मन से अपनी तिजोरी में रखें। आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास होगा। अगर आप एक स्त्री हैं और आपके दाम्पत्य जीवन में पहले जैसी मधुरता नहीं है या फिर रोज आपका अपने पति से किसी ना किसी बात पर झगड़ा होता रहता है तो इसका अर्थ है कि आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम का अभाव है। इसके लिए आप एक छोटा सा मगर सरल उपाय अपना सकती हैं। वो उपाय कुछ इस प्रकार है। आप शुक्ल पक्ष में पड़ने वाले किसी दिन शुक्रवार को अपने हाथ से प्रेम पूर्वक साबुत दाने से खीर बनाएँ। ध्यान रखें कि आप मीठे के लिए शक्कर का नहीं बल्कि मिश्री का प्रयोग करें। फिर आप इस खीर को सबसे पहले भगवान को अर्पित करें। उसके बाद आप अपने पति को ये खीर खिलाएँ। साथ ही आप ईश्वर से भी कामना करें कि आपके दाम्पत्य जीवन में फिर से खुशहाली आ जाए। आप इस दिन देवी लक्ष्मी के मंदिर में जाकर इत्र का भी दान जरूर करें, लेकिन आप अपने शयन कक्ष यानी बेडरूम में कभी भी इत्र ना रखें। आप इत्र बेडरूम से बाहर रखें, बेडरूम में इत्र ना रखें। आप कुछ दिन इस उपाय को अपनाइए, धीरे-धीरे आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ेगा और आप दोनों सुख से रह पाओगे। हर इंसान दुर्भाग्य से पीछा छुड़ाना चाहता है, तो इस उपाय को अपनाने से आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। लेकिन दुर्भाग्य से पीछा छुड़ाना इतना आसान नहीं होता। इसके लिए एक कहावत भी है कि जब आपका बुरा समय आता है तो आपका साया भी आपका साथ छोड़ देता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाए तो आप बताए जाने वाले उपाय को अपना सकते हैं। आप बरगद का एक बड़ा पत्ता लें और उसे गुरु पुष्य में या फिर रवि पुष्य योग में लाकर उस पर स्वास्तिक बनाकर अपने घर में रख लें।
आप अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर भगवान श्री गणेश की प्रतिमा या उनका चित्र इस तरह लगाएँ जिससे उनका मुख घर के अंदर की तरफ़ हो। इसके बाद आप रोज सुबह उस पर दुर्वा अवश्य अर्पित करें। दुर्वा एक प्रकार की घास होती है दोस्तों, बहुत ही पवित्र होती है, ये पूजा के लिए इस्तेमाल की जाती है और ये गणेश जी को अति प्रिय है। अगर आप गणेश जी को चढ़ाते हैं तो गणेश जी आपके सभी विघ्न को हर लेते हैं। गणेश जी का नाम ही दोस्तों विघ्न हरता है। मनुष्य के हर दुख और कष्ट को, हर परेशानी को वो हर लेते हैं। इसलिए गणेश जी को आप दुर्वा अर्पित करें और अपनी मनोकामना पूर्ण करने के भी सभी रास्ते आप इस उपाय से खोल सकते हैं। अगर आप किसी धन संबंधी कार्य को करना चाहते हैं तो उसके लिए आप सोमवार या फिर बुधवार के दिन का चुनाव करें। जब भी आप किसी नए कार्य, व्यवसाय, नौकरी, रोज़गार आदि जैसे शुभ कार्य के लिए जा रही हैं तो आपके घर की किसी औरत को काली उड़द की दाल को मुट्ठी में लेकर आपके ऊपर से वार कर नीचे भूमि पर छोड़ देना चाहिए। ऐसा करने से आपको आपके नए कार्य में सफलता ज़रूर मिलती है। आप गरीब, असहाय, रोगी और किन्नरों की सहायता दान के रूप में अवश्य करें। अगर हो सके तो आप किन्नरों को दान दिए गए पैसों में से एक सिक्का वापस ले लें और उसे अपने कैश बॉक्स यानी कि कैश जहाँ आप रखते हैं उस डिब्बे में या आपके लॉकर में या तिजोरी में रखें, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। दोस्तों, तिजोरी का दरवाज़ा आपका उत्तर दिशा में खुलना चाहिए, इस बात का ख्याल रखें। घर की खास लक्ष्मी यानी पैसा सभी तिजोरी में रखना पसंद करते हैं, जबकि कई लोग बिना वास्तु की जानकारी के तिजोरी को कहीं पर भी रख देते हैं। ये बिल्कुल गलत है दोस्तों। दरअसल आप जहाँ भी तिजोरी को रखते हैं उसका दरवाज़ा उत्तर दिशा में खुलना चाहिए। तिजोरी में कुबेर देवता की फ़ोटो रखने से धन लाभ होता है। इसके साथ ही ध्यान रखें कि आपकी तिजोरी तेज रोशनी के ठीक सामने ना हो। अपनी तिजोरी के सामने एक दर्पण लगाने से आपके धन में दो गुना ज़्यादा वृद्धि हो जाएगी। घर की शांति के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है घर के हर सदस्य का शांत और खुश रहना। दोस्तों, ये अति आवश्यक माना जाता है। खास तौर वैसे भी दोस्तों, शांति रखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि घर की लक्ष्मी यानी महिलाओं का शांत और खुश रहना अति आवश्यक है। और वैसे भी बार बार गुस्सा करना और चिड़चिड़ापन घर में नकारात्मक ऊर्जा भर देता है। खासकर महिलाओं का बार बार गुस्सा करना घर में अशांति फैला देता है। इसलिए ज़रूरी है कि घर में शांति बनाए रखें ताकि घर में हमेशा वृद्धि होती रहे और घर परिवार के सदस्यों पर परेशानियाँ ना आए। क्योंकि दोस्तों, जिस घर में कलह कलेश रहते हैं, वहाँ के घर परिवार के सदस्यों पर परेशानियाँ आती रहती है और सौभाग्य वहाँ पर किसी को भी प्राप्त नहीं होता है।
तो दोस्तों, ये थी कुछ वास्तु टिप्स जिन्हें अगर आप अपनाएँगे और कुछ ऐसे उपाय हमने आपको बताए जिन्हें अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको सौभाग्य की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही हमने आपको बताया कि कौन सी वो चीजें हैं जो आपको किसी को गिफ्ट नहीं करनी चाहिए, वरना आपकी किस्मत आपसे नाराज हो सकती है। साथ ही आपके और जिन्हें, जिसको आपने गिफ्ट दिया है उनके बीच मतभेद हो सकता है, इसलिए ऐसी चीजों को गिफ्ट करना अवॉइड करें, ऐसी चीजें गिफ्ट ना करें। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।